Hello guys, welcome to Tech Streamer Realme के तरफ से दो नए स्मार्टफोन की लीक्स परता चले है confirm नहीं है लेकिन दो नए स्मार्टफोन रियल्मी बहुत जल्द लाँच करने वाला है and most probably दोस्तो ये होने वाला है Realme 8 and Realme 8 Pro तो बहुत ही शांदार स्पेसिफिकेशन के साथ affordable price range के अंदर Realme प्लान कर रहा है इस वाले फोन को launch करने की क्योंकि Micro Max फिर से इंडिया के अंदर आ चुका है तो competition काफी जादा इनके साथ बढ़ चुका है तो दोस्तों यहाँ पर फोन के performance की बात करते हैं पहला Realme का phone होने वाला है जो की आपको hopefully Android 11 out of the box आपको देखने के लिए मिल जाएगा इसके बाद display की बात करते हैं तो phone के अंदर आपको 6.67 इंच का super AMOLED पैनल देखने के लिए मिल सकता है जो की 90 Hz refresh rate वाला display होगा यह जो display होगा दोस्तों punch hole cut out या फिर punch hole के साथ आने वाला है जहाँ पर इसका front camera का position होने वाला है इसके बाद camera की बात करते हैं तो phone के अंदर आपको quad camera setup देखने के लिए मिल जाएगा और जो इसका primary sensor होने वाला है Realme 8 Pro का वो 108MP का हो सकता है साथ में आपको wide angle lens, depth sensing lens and macro lens सारे देखने के लिए मिलेंगे next front camera की बात करते हैं तो 44MP का यहाँ पर front camera मिल सकता है आपको चुकि काफी अच्छी selfies को capture कर पाएगा इसके बाद दोस्तों battery की बात करते हैं तो almost 5000 mAh के आसपास का battery दिया गया है battery confirm नहीं है कि कितना मिलने वाला है लेकिन 4800 से लेकर के 5000 mAh के बीच का battery यहाँ पर आपको मिल जाएगा और जो battery है दोस्तों वो 65W super dart charging को support करेगा fast charging बहुत कमाल की है और battery भी दोस्तों काफी बढ़िया आपको मिलने वाली है साथ में आपको USB-C type port मिल जाएगा इसके price की तो 30,000 के आसपास के इसका price होने वाला है इसके specs को देख करके expect किया जा रहा है कि Realme इसको 28,000 से लेके 30,000 के बीच में launch करने वाला है तो दोस्तों आज की वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो पसंदा है तो लाइक करना बिलकुल भी ना भूले वेट करते स्मार्टफोन का देखतें कि कैसे features के साथ Realme इसको launch करता है थैंक्स फूर वाचिंग